देसी मछली बनाने का आज मैं बिल्कुल ही परफेक्ट तरीका बताने वाली हूँ और इसे मैंने घर में नहीं, इसे मैंने बनाया है बिल्कुल ही बाहर खेतों में जाके। लोकेशन बिल्कुल ही चेंज है और लकड़ी के चूल्हे में। तो चलिए देसी तरीके से मछली को कैसे बनाया जाता है और कैसे पहचाना जाए कि ये मछली बिल्कुल ही परफेक्ट है और ताज़ी है। तो चलिए शुरू करते हैं कम तेल में Machhali fry की ये रेसिपी जो काफ़ी टेस्टी होने वाली है और ख़ास पर ये बात है कि इसमें मैंने लकड़ी का इस्तेमाल किया है। तो सबसे पहले मैंने मसाले को पीसा है, जिसमें मैंने लहसुन लिया है, काली मिर्च का पाउडर लिया है, जीरा लिया है और एक हरी मिर्च को पीस लिया है। उसके बाद मैंने डाल दिया है धनिया। ये देखिए, आपको जितनी मछली लेनी है ना, बस उसके अनुसार से आपको मसाले को ऐड करना पड़ेगा। धनिया मैंने लिए है, मिर्ची का पाउडर लिया है और उसके बाद आपको डाल देने हैं धनिया। ये देखिए, थोड़ा सा मैंने धनिया और भी ऐड कर दिया है। उसके बाद मैंने हल्दी पाउडर और नमक को अच्छी तरह से घोल के इसे सेट कर लिया है। उसके बाद मैंने मसाले को थोड़ा सा ऐड कर दिया है। इसे मैं बनाने वाली हूँ लकड़ी के चूल्हे में। जी हाँ दोस्तों, लकड़ी के चूल्हे में अगर आपने कोई भी रेसिपी नहीं ट्राई करे हैं ना, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है और बिल्कुल ही इसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल ही डिफरेंट हो जाता है। तो ये देखिए, अच्छी तरह से मैंने इसमें डाला है तेल और तेल बहुत ही कम मात्रा में लेना है। अब आपको क्या करना है, तेल को बहुत ही अच्छी तरीके से गर्म करना है। गर्म करने से क्या हो जाएगी, मछली आपस में बिल्कुल भी नहीं चिपकती है और अगर आपके ताज़े मछली हो तो आपको कैसे पहचान में आ जाएगा, कम तेल में ही ये क्या हो जाएंगे, अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगे, बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे और बहुत ही अच्छी तरह से ये फ्राई होकर तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए, गैस की आग को मैंने जला दिया है, लकड़ी को अच्छी तरह से धीरे धीरे ये जल रहे हैं और उसके ऊपर मैंने मछली को सेट कर दिया है। ये देखिए, बहुत ही परफेक्ट तरीके से मैंने इस रेसिपी को बनाई है। अगर आपने कभी इस तरह की रेसिपी नहीं बनाई है तो ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए, लकड़ी में जब बनने के कारण इसका जो टेस्ट है कई गुना बढ़ गया था। मैं इसे गाँव में बनाई थी। अगर आप भी इस तरह की रेसिपी अगर खाना चाहते हैं बिल्कुल ही देसी तरीके से, तो इस वीडियो को पूरा देखिए और ज़रूर एक आध बार कभी भी आप गाँव जाते हैं तो इस तरीके से ज़रूर बना के ट्राई कीजिए, या फिर आप चाहे तो घर में भी बना सकते हैं लकड़ी के चूल्हे में, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसे अच्छी तरह से दोनों साइड से इसे उलट पुलट के भून लेना है। आप चाहे तो इसे ग्रेवी भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसे बिना ग्रेवी वाली बना रही हूँ और बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए, एक भी हमारी मछली टूटी नहीं है और बहुत ही कम तेल में मैंने इसमें आपको क्या है, एक पाव मछली मैंने अच्छी तरह से भून के तैयार कर ली है। ये देखिए, एक पाव मछली हमारी अच्छी तरह से भून के बिल्कुल ही क्रिस्पी वाली खाने के लिए तैयार हो चुकी है। इसी तरह आप सभी मछलियों को फ्राई कर सकते हैं। और अगर ये बनाने का तरीका पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर आपको इस तरह की लोकेशन वाली वीडियो अच्छी लगती है तो आप वो भी हमें बता सकते हैं। और मैंने एक मटन की रेसिपी बनाई है मेरी माँ के हाथों की, अगर नहीं देखी है तो जाके आप झारखंड बिहार वाली स्टाइल, चंपारण स्टाइल आप मटन की रेसिपी भी देख सकते हैं। तो ये देखिए, अच्छी तरह से फिर से मैंने पलट दिया है। आराम से पलट जाएंगे और कम तेल में बिल्कुल भी नहीं टूटते हैं। ये देसी मछली है, बिल्कुल ही ताज़ी होती है। आराम से इसे आप, मैंने ये, ये देखिए रेहू मछली का इस्तेमाल किया है और अच्छी तरह से एक साइड सीखने के बाद आपको इसे पलट देना है। इससे पहले आपको क्या करना है, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म करना है और सरसों तेल डाल के भी इसे अच्छी तरह से इसे पका लेना है। और ये देखिए, बिल्कुल ही गाँव का बहुत ही सुंदर मैं नज़ारा दिखाने वाली हूँ। बीच बीच में बहुत ही टेस्टी वाली मछली आपकी बन के तैयार हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी क्रिस्पी और कम तेल में ये मछली बन के तैयार हो चुकी है। अगर आप इस तरह की रेसिपी और भी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। और फिर से मिलते हैं फिर से एक नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय।